तो प्लीज मेरी ये बात सुनना। एंड मतलब ये मेरा पर्सपेक्टिव है, मेरा ये मानना है यार कि जब तक मैं कास्टिंग में नहीं था तब तक क्या चल रहा था ऑब्वियसली मेरे को उतने अच्छे से नहीं पता था, बट अब मैं यहाँ पर आ चुका हूँ भाई, तो मेरा मानना यह है कि यार अगर आप कहीं पर हो, अगर कुछ गलत हो रहा है, अगर आप सिर्फ चुपचाप बैठ के सुन रहे हो तो वो गलत चीज़ है, तो आपको बात करनी चाहिए उसके बारे में। और ये सिर्फ एक कन्वर्सेशन है जो मैं जनता से कर रहा हूँ, सिंपल एज दैट। तो मैं तुम लोग को बताता हूँ कि सारी चीज़ें, सारी जो वार्तालाप है वो शुरू कहाँ से हुई है वाली, ठीक है। मेरे को बहुत ही मेधावी खिलाड़ी हैं वो आ, आ, अपनी वॉच पार्टी कर रहे थे, तो मेरे पे एक क्लिप आई।
पिछले मैच के अंदर, क्योंकि अभी तक तो ये इस एरिया पर जितने भी उन्होंने मैच खेले
राजू जोशी सही बंदा, सही चीज बोल गया, पता क्या बोला पाजी?
क्या?
वो वीडियो बनाने वाले कहाँ है आजकल?
इंक्लूजन नहीं यहाँ पर से। वहीं पर अगर हम बात करें टीम सोल के पास एक अच्छा एरिया है, सो उनको अर्ली रोटेट करना पड़ेगा।
वीडियो बना के मिस्टेक नहीं बता रहे।
अरे हाँ क्या सीन।
जो एलीट परफॉर्मेंस गेमिंग होती है उसके आसपास अगर आ जाती है तो एडवांटेज उनको मिलेगा, लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि डेड वो खेलना नहीं चाहते।
पर यही गॉडेल खेलती ना आ जाते। गॉडेल को ऐसा खेलना था, गॉडेल को वैसा खेलना था, गॉडेल मानी चोदी हमारी।
हमने उनको बहुत कम ऐसा देखा कि वो डेड खेलना पसंद करें।
सुनिए भाई, शब्द सुने, शब्द सुने।
टीम सोल लॉबी
गॉडेल
ने तो ऐसा क्यों किया?
के हिसाब से
गॉडेल का ही मीठा लगता है ना भैंचोद तुमको दिन रात।
अब जो है वो थोड़ा सा मतलब
गॉडेल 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 गॉडेल
तीन गाली हो चुकी है,
लीड आ
सब टॉप किधर है भाई एनालिस्ट? एनालिस्ट वीडियो वीडियो चल चल।
आ जाती है, लेकिन एक्सट्रीम लेट का मतलब होता है फिर एक्सट्रीम लेट, और क्या आप एग्रेसिव खेलने पे मजबूर
अंकी बॉट स्पेरो गेमिंग भैया जी, ओशन शर्मा क्या सीन। बाकी किधर है वीडियोस? वीडियोस नहीं आ रहे, क्या गलती कर रही है अपनी इंडियन टीम वहाँ पे है?
करेंगे इस तरह के सेटिंग के अंदर जहां पर बहुत ही कम रियल स्टेट
ये गांड पट गई, हेट मिलेगा।
ये सुने आप।
आप देखेंगे।
तो बेसिकली ये मेंटालिटी के इंसान की, वो कल आके स्ट्रीम पे मेरे को बोल रहे थे कि AnkiiiBOT की क्या मेंटालिटी, समझो मैं तुम लोग के बता रहा हूँ ना, मेरे के दिखाया भाई कि मेरा यूट्यूब चैनल है, मैंने आज तक एक भी जो एनालिसिस वीडियो है वो डाली ही नहीं है भाई, तो क्यों भाई गालियां दे रहे हो बिना बात के, ठीक है। मैनिपुलेशन क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ उसको आसान शब्दों में। ये है मेरा छोटू सा यूट्यूब चैनल। बात स्टार्ट हुई एनालिसिस वीडियो से, बात खत्म होगी मेरी इस वाली स्ट्रीम से। अब आता है मैनिपुलेशन पे, तो उसके लिए हमें चलना पड़ेगा। अंधे भक्त और चश्मा लगा रखा है तुमने, एक पर्दा लगा रखा है कि नहीं भाई neyoo भाई is sexy, सब कुछ सेक्सी, और जो सामने वाला है वो चूतिया है। तो मैं तुम लोग को समझा भी नहीं रहा हूँ, मैं बस अपनी बात बता रहा हूँ, ठीक है। और ये बहुत बहुत गलत बात है जो हुई है, तो हम जस्ट एक्सप्रेसिंग, लोग यूजुअली इग्नोर कर देते हैं कि हाँ ठीक है यार बोलते रहते हैं, बट क्यों भाई, मैं नहीं करता भाई, जब मैं किसी में उंगली नहीं करूँ तो मेरे में उंगली मत करो, सिंपल। मेरे पे एक इंस्टाग्राम पे स्निपेट आया था जिसमें एक बंदे ने मेरे को ये भेजा था, सिर्फ इतना पार्ट, मैं अपना
बाहर है क्योंकि हमारे पास बड़ी audiance है। तो भाई बस एक रिक्वेस्ट है तेरे से कि कल जब आएगा स्ट्रीम करने तो ये हटा दे ये थंबनेल वमनेल। देखो वीडियो नहीं हटानी मत हटा, ठीक है, तूने मेहनत से बनाई है जो भी बनाई है तूने, मत हटा, कम से कम उसका थंबनेल तो तू चेंज कर सकता है।
बस इतना, बस इतना आया मेरे पे, एक स्निपेट आया जिसमें मैंने सुना, मैंने कहा यार पहली बात तो neyoo जो यूजुअली मैंने तुमको बताया कि उनके बात करने का तरीका क्या होता है, I appreciate him कि भाई बिना बात के उन्होंने कुछ मतलब गालियाँ वालियाँ नहीं दी, मैं उससे काफ़ी खुश हूँ भाई, अप्रिशिएट। मेरे पास इतनी क्लिप आई तो मुझे लगा कि यार ठीक है, मैंने भी अपनी बात बोल दी, उन्होंने भी अपनी बात बोल दी, उनको बस मेरी एक थंबनेल से प्रॉब्लम है। मैं भाई कल रात को ही गया अपने यूट्यूब चैनल पे, मैंने कहा क्यों बिना बात के कुछ करना भाई, मतलब कुछ सेंस बनता नहीं है। अगर उनको लग रहा है भाई कि मेरे थंबनेल से उनको कुछ प्रॉब्लम है, मैंने अपना थंबनेल चेंज कर दिया, एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है, ये दो थंबनेल्स मैंने चेंज कर दिया। उसके बाद फिर भाई मेरे को, उसके बाद मैं तुम लोग को बताता हूँ कि फिर मुझे लगा अब तो सब सॉर्टेड है, चिल सीन है। फिर मैंने देखा ये, ठीक है? <clears throat> ये तुम लोग लिटरली देख रहे हो मैंने सारे मैसेजेस पढ़ रखे हैं, लिटरली सारे मैसेजेस मैंने पढ़ के रखे हुए, क्योंकि मैं जो गालियां दे रहे हैं मैं सुन रहा हूँ भाई। जो तुम मैनिपुलेशन बोलते हो ना, मैं तुम लोग को बताता हूँ मैनिपुलेशन क्या होता है। Again the point of discussion was the analysis video, I cleared it कि भाई मैंने ऐसी कोई वीडियो नहीं बनाई। उन्होंने मेरे को बोला थंबनेल चेंज, जितना मेरे को सुनने में मैंने थंबनेल चेंज कर दिया कि ठीक है यार, क्यों बिना बात के बात को आगे बढ़ाना।
स्लॉट वेस्ट क्या है? ये तो
पहली बात भाई मिस्टर neyoo सरजी, पहले बात तो आप मेरे छोटे भाई हुए, क्योंकि ऑब्वियसली आप उम्र में एक दो साल छोटे ही हो गए मेरे से, तो मैं छोटे भाई की तरह आपसे बात कर रहा हूँ कि पहली बात तो अगर हम थर्टींथ पोजीशन पे आए, और आप नहीं मैं हम बोल रहा हूँ, अगर हम थर्टींथ पोजीशन पे आए या फिर अभी हम इलेवेंथ पोजीशन पे आए, तो हम आए हैं भाई। आप इसको नेगेटिवली क्यों ले रहे हो कि भाई हैशटैग थर्टीन लिखा हुआ है, आए हो भाई, it's a fact कि हम आए हैं। और वो भी इसमें ऐसी कोई बात नहीं कि मैं, मैं ऐसा बोल रहा हूं कि भाई अरे हैशटैग थर्टीन, भाई हम सबको पता है कि गेम बैन था, गेम इतने टाइम के बैन के बाद जब आया है उसके बाद हम वहां पे गए, खेले, एक चिकन डिनर निकाला, सब कुछ बढ़िया था। एक जगह बता दो भाई जहां पे मैंने बोला हो कि अ, नहीं भाई यहाँ पे टीम गॉड लाइक ने स्लॉट वेस्ट कर दिया या कुछ भी कर दिया। मैं तुम लोग को दिखा रहा हूँ वीडियो, वीडियो की भी जो बात चल रही है ना, बिना बात के मैं तुम लोग को समझा रहा हूँ अच्छे से। सिंपल सी बात, ये एक रियलिटी चेक है। हम तेरहवें पायदान पे आए हैं, हम ग्यारहवें पायदान पे आए हैं, आए हैं तो आए हैं भाई, सबको पता है गेम बैंड था, प्रॉब्लम थे, इश्यूज थे, सबको पता है यार। उसमें हम इंटरनेशनल लॉबीज में नहीं खेल रहे, कहाँ से एक्सपेक्ट कर लेंगे भाई कि हम ट्रॉफी उठा रहे हैं? मतलब वो तो लॉजिकल चीज ही नहीं है ना भाई।
क्यों करता
अब भाई इन महानुभाव बुद्धि परोत्तम इंसान को मैं समझाना चाहूंगा कि आपने वो वीडियो खोल के भी देखी, आपने उस थंबनेल को समझा भी, समझाता हूं मैं।
ये वाले का थंबनेल देखो, ये वाले का थंबनेल, ये जो ओपन कर रहा हूँ ना,
हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक, रुको भाई, अब मैं तुम लोग को बताता हूं। पर neyoo ब्रदर का ये कहना था कि भाई तुमने यहाँ पे हैशटैग थर्टीन क्यों लिखा और टीम, अ, सोल को टीम गॉडलाइक के हैशटैग थर्टीन से कंपेयर क्यों करा? तुम तो ओआर से कंपेयर करते या फिर जो टीएसएम एनटीटी ने पहले ग्लोरी लेकर के आई है उससे कंपेयर करते। तो मेरे मित्र ब्रदर, ऑब्वियस सी बात है, एक साल के गेम बैन से बहुत कुछ बदला है। तो अब जो कंपैरिजन हो रहा है वो बीजीएमआई आने के बाद हो रहा है, तो हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। सिंपल सी बात भाई, तो इसलिए मैंने डाला। और हैशटैग थर्टीन जो इतना बड़ा दिख रहा है भाई, इसमें भाई जस्ट इन केस अगर आपको लग रहा है तो it's no freaking hate brother, पायदान पे आए हैं, it's something which we should accept and we should go ahead with it and we'll try, we should try to improve ourself. कि इसी वाली वीडियो में उन्होंने ये भी बोला था मेरे को कि, अ, ये हमें कब, हमें कभी सपोर्ट नहीं करते, हमारे बारे में कभी अच्छी बात नहीं करते। भाई उस टाइम मैं यूट्यूबिंग नहीं करता था। एक सेकंड तुम लोग, जब टीम, अ, गॉडलाइक गई थी, अ, जब टीम गॉडलाइक गई थी जीसी खेलने के लिए, उस टाइम मैं यूट्यूबिंग नहीं करता था भाई, मैं इंस्टाग्राम पे था। Day two is considered as the day of comebacks. I'm, predi-, I'm predicting that, uh, Team Godlike will be in top eight after two days. If not, I'll shave off my beard. Let's go India. ठीक है भाई, नहीं खेल पाए, अच्छा कोई दिक्कत की बात नहीं है। I lived up to my words, मैंने क्लीन शेव करवाया था, जितने लोग को पता होगा।
SouL versus GodLike hashtag thirteen.
क्या प्रॉब्लम है भाई, हैशटैग थर्टीन से आए हैं भाई तेरहवें पायदान पे, ये तो मैं खैर एक्सप्लेन कर चुका हूँ। मेरे ख्याल से भाई ना टीम सोल को हैशटैग इलेवन से प्रॉब्लम होनी चाहिए, ना टीम गॉडलाइक को हैशटैग थर्टीन से प्रॉब्लम होनी चाहिए, मेरे ओपिनियन में।
हमने किधर पोक किया भाई सामने से?
किधर पोक किया सामने से? ये मेरी वीडियो दो दो तीन तीन महीने पहले की मेरे चैनल पे है भाई, आप जाके मेरा चैनल स्टॉक करके देख रहे हो। क्यों भाई? वो किसने करा भाई वो बताओ? अभी तो दिखाई थी भाई वीडियो मैंने, जिसमें आपने ही बोला था माँ बहन की गाली दी थी, कहाँ गए, कहाँ गया AnkiiiBOT, कहाँ गया स्पीरो कास्ट, ये सब किसने स्टार्ट किया भाई? मैंने तो स्टार्ट ही नहीं किया, मैंने तो कुछ बोला ही नहीं भाई आपके बारे में। आप ही ने भाई अपनी, अपने जनता के सामने सैवेज बनने के लिए आपने ऐसा बोला कि कहाँ गए माँ बहन की गाली दी, मीठा लगता है खट्टा लगता है, पता नहीं क्या ही, क्या ही बात थी भाई वो आपकी टॉकिंग टर्म्स में। पर मैं थंबनेल्स भी आपको समझा रहा हूँ, और फिर मैं ये भी बता रहा हूँ कि थंबनेल्स में ऑलरेडी कल रात को ही चेंज कर चुका हूँ। अगर मैंने आपकी पूरी वीडियो देखी तो शायद मैं नहीं करता, बट फिर ठीक है, let it go.
इसका मतलब वो बोल रहा है कि क्या सोल
अब ये देखो भाई, अब इस वाले थंबनेल के ऊपर बहुत लोग बज रहे हैं, सबको इसी थंबनेल से प्रॉब्लम है कि भाई क्या, क्यों थंबनेल, क्यों थंबनेल, ये, ये थंबनेल क्यों डाला भाई। वे पायदान इन पीएमजीसी, जहां पे मैं एक लाइव स्ट्रीम कर रहा था, उस टाइम बीएमओसी चल रहा था, ओशन यहां पर आया हुआ था कास्टिंग के लिए, ओशन को मैं अपनी लाइव स्ट्रीम पे लेकर के, मतलब वो आया मेरे साथ। फिर आते हैं slot waste, the slot waste is for team Skylights. यहां पे भी मैं टीम स्काईलाइट्स को नहीं बोल रहा हूं कि स्लॉट वेस्ट, उस वीडियो के अंदर ये बात हुई है कि जब बीजीआईएस जीती थी टीम स्काईलाइट्स, तो वहां पे पूरी चैट में चल रहा था slot waste, slot waste, slot waste, slot waste. Skylights gaming का भाई लोगो आपको नहीं दिखा नहीं हो भाई, यहीं लगा है भाई नीचे ही। और मान लिया कि यार एक बार को आपको कंफ्यूजन भी थी, वीडियो खोल के तो देख लेते। अब चैट में पूछ रही थी मेरे कि भाई अगर ये वाली टीम जाती तो क्या होता, तो उस पर ओशन ने एक बहुत ही अच्छा जवाब दिया था, बहुत जेन्युइन जवाब दिया था, जिसके साथ मैं अभी भी खड़ा हूं और हमेशा खड़ा हूं कि भाई अगर टीम स्काईलाइट जाती तो सब बोलते गॉडलाइक जाती तो अच्छा था, टीम गॉडलाइक गई तो सब बोलते टीम स्काईलाइट जाती, एक्सो जाती तो अच्छा होता। ये, ये एक वो चीज है जो चलती रहेगी। अब भाई मैंने इसमें स्लॉट वेस्ट में स्काईलाइट गेमिंग का लोगो लगाया तो क्या दिक्कत है भाई इसमें? आप कॉन्टेंट तो देखो यार खोल के कि कॉन्टेंट क्या है अंदर। तुम्हारे दिमाग में जो है तुम वो समझोगे। मित्र, beauty lies in the eyes of beholder and you are beautiful Baba, you are beautiful, but try to understand this कि ये मैंने नहीं बोला, ये आप उस थंबनेल को देख के समझ रहे हो, और फिर जो आपने समझाया वो पूरी दुनिया ने समझ लिया। फिर बोला भाई कि with more numbers come more responsibility.
रहा है कि क्या सोल गॉडल से बेटर कर पाएगी?
अगर मान लो मैंने ये सोचा भी भाई कि क्या टीम सोल गॉडल से बेटर कर पाएगी, तो मैंने क्या गलत सोचा भाई? ऑब्वियस ही बात है ना भाई, बीजीएमआई आने के बाद हम, हमने किन टीम्स को देखा है ग्लोबल खेलते हुए? Brother, don't manipulate your audience, simple and straight. और अगर भाई आप इतने ही ठीक होते ना तो आप एक बार दोनों वीडियो चला के दिखा देते जनता को अपनी ही लाइव स्ट्रीम पे, और आप खुद भी समझ जाते। मुझे ये समझ भी नहीं आता कि कास्टर को हर बार ये प्रूव क्यों करना पड़ता है कि भाई हम ठीक हैं। भाई मैं ही वो बंदा था जिसने बोलता टीम सोल के लिए जो आप बोल रहे हो कि भारत की सर्वश्रेष्ठ टीम सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए, क्योंकि भाई वो सबसे बड़ा इवेंट था जो इंडिया ई स्पोर्ट्स की हिस्ट्री में उस टाइम चल रहा था, वहां पे team soul top of the table थी, काफी ज्यादा मार्जिन से। तो मैंने बोली वो लाइन, जब टीम सोल विकेंडी के मैप में खेल रही थी, एक उन्होंने ओपन पुश दिया था one two three tata bye bye elimination of team soul, वो भी मैंने ही बोला था।
मैं टीम देख करके भाई कास्टिंग नहीं करता हूँ।
तू खेलना जाके तेरे से ना।
अब ये भाई लॉजिक क्या है कि तू खेलना जाके, इसको मैं तुमको एक एग्जांपल समझाता हूँ भाई। बॉलीवुड में मूवीज बनती है, बॉलीवुड में क्रिटिक्स होते हैं जो बोलते हैं, रेटिंग्स देते हैं मूवी को ये। अब भाई वो शाहरुख खान जाके बोल रहे तू क्या बोल रहा है, तू जाके बना दे मूवी, तू कर ले एक्टिंग। भाई सेंस नहीं है ना इस बात में न्यू ब्रदर, इस बात में कोई सेंस नहीं है कि तू खेल ले जाके। और ये पहली बार नहीं हुआ, पहले जब फिक्सेस ने एक वीडियो डाली थी आ, क्या बोलते हैं करने के लिए कि भाई एक कोच और एक एनालिस्ट जो है वो एक टीम के लिए जरूरी होता है, तो वहां पे भी यही यही रिप्लाई आया था कि उंगली पकड़ के थोड़ा ना खिलाएंगे कोच और एनालिस्ट। तो भाई <laughs> ये क्या बात हुई भाई, मतलब ये क्या बात हुई भाई? साइन बता रहा हूँ, आप पुरानी बातें लेकर के आ रहे हो ना, ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार आपने कुछ बोला और मैं ऐसा करके बोल रहा हूँ, आप बहुत कुछ बोल चुके हो। पहले भी ऐसा एक स्टेटमेंट आया था neyoo की साइड से कि कास्टर्स का क्या है, कास्टर्स जब तक मुंह चला रहे हैं तब तक उनको पैसा मिलेगा, मुंह चलाना बंद हो जाएगा तो उनको पैसा नहीं मिलेगा। आ, हम तो हम हम अभी भी पैसा कमा रहे हैं और हम आगे भी पैसा कमाते रहेंगे। क्या सेंस है भाई इस बात में? आपने कई बार कास्टर्स को बहुत कुछ बोला है भाई, हो सकता है आप मुझे कास्टर कंसिडर भी ना करो, मेरे को उससे भी प्रॉब्लम नहीं है। मुझे प्रॉब्लम आए कि आपने नाम लेकर के गालियां दी जो आपको नहीं देनी चाहिए थी, उसके बाद आप अपनी जनता को manipulate करके बोल रहे हो कि उसने ऐसा थंबनेल डाला, और आप डायरेक्टली ये बोल रहे हो कि ये इस टीम का सपोर्टर है और हमारा हेटर है। क्यों भाई, क्या सेंस है इस बात में?
और यहाँ पे हम जहाँ खड़े थे वही है और
अब मित्र समझो, यहाँ पे हम जहां खड़े थे वहीं खड़े हैं का मतलब समझो मित्र, ये वर्ड प्ले है जो कि मैं उम्मीद भी करता हूं कि आप शायद ना समझ पाओ, बट हम जहां खड़े थे वही खड़े हैं, इसका मतलब मित्र बहुत सिंपल है, इसमें कुछ खास वर्ड प्ले भी नहीं है। इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जहां हम पीएमजीसी में खड़े थे तेरहवें पायदान के साथ, वही हम खड़े हैं अभी ग्यारहवें पायदान के साथ, कुछ भी खास नहीं बदला कुछ। अब मैं तुम लोग को बताता हूँ सब्सक्राइबर ज्यादा और सब्सक्राइबर कम होने का डिफरेंस क्या होता है। अभी जो मैंने यहाँ पे बात बोली ना भाई, वो एक एक बात लेजिट है, एक एक बात लॉजिकल है और it is like the real thing जो मैं तुम लोग को बता रहा हूँ। हर एक चीज ये कितने न्यूज चैनल्स वाले कवर करेंगे भाई, और जितनों ने भी कर दिया भाई, तुम्हारी इतनी वॉचिंग तो नहीं आ रही ना भाई मेरी, तो ऑब्वियसली बात है तुमने जिस जिसको manipulate कर दिया वो तो मेरे बारे में एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव लेकर के ही चल रहा है ना, तो ऑब्वियसली बात है this is this is where the numbers difference come in. आपके नंबर ज्यादा हैं तो ये भी नहीं बोल रहा भाई कि आप कुछ भी बोलो ये वो, मैं आपको बस ये बता रहा हूँ कि यहां पर प्रॉब्लम आती है कि आप जो एक लाइन बोल रहे हो जो गलत हो या सही हो, पर पचास हजार लोग देख रहे हैं वो चीज को, मैं जो एक लाइन बोल रहा हूँ वो उतने लोग नहीं देख रहे हैं। आप एक फ्रेंड्स, अब जितने लोगों ने मेरे को गालियां भरी हैं उनमें से अगर पांच लोगों को भी मेरी बात सही लगी होगी जो कि सही ही है, तो उसके अलावा जो बाकी के पंचानवे उनको तो नहीं पता ना भाई। And I, and I really feel like that you should have that audacity to come live and tell people.
नहीं है तेरा उम्र क्या है? हाँ मैं बच्चा हूँ, मैं मान लिया मैं बच्चा हूँ, चल क्या है तू बचकाना नहीं है क्या है ये?
आपसे दो साल बड़ा हूँ भाई आपसे। <laughs> भाई बचका नहीं, आपकी सोच है कि आपको उस पर्सपेक्टिव में ले रहे हो मित्र, वो तो मैंने ऐसा कुछ ना उस वीडियो के अंदर बोला है ना उस वीडियो के बाहर बोला है ना मैं वीडियो, ठीक है।
ये क्या तेरा मेंटालिटी दिखाता है, ये देख ये देख ये ये जो थंबनेल
हम्म दिख गई भाई मेंटालिटी मेरे को भी आपकी मित्र, to be very honest. Casters कहाँ तक जाते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ neyoo sir, with due respect.
एस टी गॉड लाइक का कोलैब वाला सीन, क्या मैंने कोई रिएक्शन दिया उसके ऊपर? आपका वो जो स्क्रीनशॉट लीक वाला जो भी सीन था, क्या मैंने कोई रिएक्शन दिया उसके ऊपर? टीम अप, वॉशरूम जो भी सीन था, क्या मैंने कोई रिएक्शन दिया उसके ऊपर? क्योंकि ये सारी पर्सनल चीजें हैं भाई, इन सब चीजों के ऊपर मैं रिएक्शन नहीं दे सकता। That's your life, it's totally you, your org, personal, your thing, उस पर मैं कभी रिएक्ट नहीं करूंगा भाई। मुझ वो है हद कास्टर्स की कि भाई आपका अगर कुछ पर्सनल चीज है, अगर ऐसी कुछ एक्सप्लिसिट मैटर्स है, हम उस पर कोई राय नहीं देते भाई। And I am pretty sure मैं, ओशन, मेजी, स्पीरो, फिक्सेस, एक्सपी, किसी ने भी कुछ इस चीज के लिए नहीं बोला होगा जितना उसके बारे में। भाई ऑब्वियस ही बात है ना यार कि भाई जो चीज़ अच्छी है, जो चीज़ जेन्युइन है, जो चीज़ सच है, वो तो हम बात करेंगे ही ना यार। अब टीम गॉडलाइक का परफॉर्मेंस नहीं आ रहा था भाई, जीसी के बाद टीम गॉडलाइक का परफॉर्मेंस नहीं आ रहा था, तो हम क्या बात करेंगे? हम बोलेंगे ना भाई कि हाँ उसमें ऐसा चल रहा है, अभी के लिए चीज़ें उनके फेवर में नहीं जा रही, ये सारी बातें हम सब कर रहे थे यार। जब हेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा तो सबने बोला था यार कि हेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, वो बेटर खेला, वो अच्छा खेला, बढ़िया चला। आप मेरे को बोल रहे हो कि हम आपके बारे में कभी बातें क्यों नहीं करते हैं? भाई आप मेरे को बताओ कि आपने बात करने का मौका कब दिया? एक कोइंसिडेंस ही है कि मैंने जीसी के बाद से यूट्यूबिंग स्टार्ट करी, बट उसके बाद से आपने मुझे कभी कुछ अच्छी, मतलब इतना खतरनाक कब भाई ऐसा टीम गॉडलाइक का परफॉर्मेंस आ गया कि भाई हम लोग आकर के ऐसे बात करें और ये सारी चीज़ें करें। आपने शोडाउन में परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा सेक्सी था, शोडाउन से जस्ट पहले वाला, मैं बहुत जेन्युइनली बात कर रहा हूँ यार, मैं टॉन्ट वॉन्ट नहीं मार रहा हूँ, मैं बिल्कुल जेन्युइनली बात कर रहा हूँ।